नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ इंटर ट्वेल्थ बोर्ड 2021 परीक्षा के लिए जीव विज्ञान BOLOGY सेट दो। दोस्तों, आप हमारे पिछले वीडियो में देख सकते हैं सेट एक V V I important objective question hundred percent तैयारी के लिए नंबर वन Gokul Classes। दोस्तों, आपको हम बता दें कि आपका ये दूसरा वीडियो है। आप पहला वीडियो यानी कि पहला सेट आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं, ये सेट दो है जीव विज्ञान का, जो कि सभी question N C E R T pattern पर आधारित है। चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है हमारा दोस्तों, तो पहला प्रश्न है हमारा, इनमें से कौन नर युग्मक से संयोजन कर भ्रूणपोष बनाता है? हमारा सवाल है, इनमें से कौन नर युग्मक से संयोजन कर भ्रूणपोष बनाता है? अनिश्चित अंड या सहायक कोशिका या एंटीपोडलस या द्वितीयक केंद्रक। दोस्तों, आपको हम बता दें कि इनमें से कौन नूर युग्मक से संयोजन कर भ्रूणपोष बनाता है? तो दोस्तों, आपको हम बता दें द्वितीयक केंद्रक आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, स्तनधारी के स्तनधारी के शुक्राणु स्तनधारी के शुक्राणु के मध्य भाग में क्या पाया जाता है? केंद्रक, रसधानी, माइटोकॉन्ड्रिया या सेंट्रियोल। स्तनधारी के शुक्राणु के मध्य भाग में क्या पाया जाता है? तो दोस्तों, आपको हम बता दें माइटोकॉन्ड्रिया आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, परागकण मुख्यतः है परागकण मुख्यतः है स्पोरोफाइट, युग्मक या नर युग्मक या इनमें से कोई नहीं। तो परागकण मुख्यतः नर युग्मक होता है। तो दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में निम्नलिखित में बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन है? निम्नलिखित में बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन है? पवित्र उपवन, राष्ट्रीय उद्यान, बीज बैंक, इनमें से सभी। तो बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण है बीज बैंक, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, परागकण हो सकता है परागकण हो सकता है गैमो गैमेटोफाइट, सजावटी, एलर्जी कारक, इनमें से सभी। दोस्तों, आपको हम बता दें कि परागकण हो सकता है एलर्जी कारक, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, वायु परागित पुष्प सामान्यतः होते हैं, वायु परागित पुष्प सामान्यतः होते हैं आकर्षक, छोटे, रंगहीन, बी और सी दोनों। तो वायु परागित पुष्प सामान्यतः होते हैं बी और सी, यानी कि आकर्षक और रंगहीन, छोटे या रंगहीन, तो बी और सी दोनों यानी कि छोटे और रंगहीन होते हैं। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, अगला सवाल है हमारा दोस्तों, जिब्रेलिन है हार्मोन, तना में वृद्धि मंदक, वृद्धि एंजाइम, इनमें से कोई नहीं। तो जिब्रेलिन है दोस्तों वृद्धि एंजाइम, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, प्रकाश रासायनिक धुंध में निम्नलिखित में से क्या नहीं पाया जाता है? P A N, sulphur trioxide, sulphur dioxide, carbon dioxide. तो प्रकाश रासायनिक धुंध में निम्नलिखित में से क्या नहीं पाया जाता है? तो दोस्तों आपको हम बता दें पी ए एन आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, कॉपर टी रोकता है निषेचन को। कॉपर टी रोकता है, ऑप्शन है हमारा निषेचन को, अंडजनन को, यूटेरस की दीवारों पर एम्ब्रियो के बनने को, या रिप्रोडक्टिव डक्ट में रुकावट को। तो दोस्तों आपको हम बता दें कॉपर टी रोकता है अंडजनन को, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, पृथक्करण के सिद्धा सिद्धांत को क्या कहते हैं? पृथक्करण के सिद्धांत को क्या कहते हैं? प्रभावित का नियम, स्वतंत्र अपविभवन का नियम, युग्मकों की शुद्धता का नियम, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो पृथक्करण के सिद्धांत को, पृथक्करण के सिद्धांत को युग्मकों की शुद्धता का नियम कहते हैं। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, अगला सवाल है दोस्तों आपको हम बता दें कि दिस संकर क्रॉस में अनुलक्षणी यानी फेनोटाइपिक अनुपात होता है, अनुपात होता है, अनुलक्षणी का मतलब है फेनोटाइपिक अनुपात होता है तीन अनुपात एक, एक अनुपात दो अनुपात एक, नौ अनुपात सात या नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक होता है। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, नील हरित शैवाल किस खेत के लिए उपयोगी जैव उर्वरक है? नील हरित शैवाल किस खेत के लिए उपयोगी उपयोगी जैव उर्वरक है मक्का, गेहूं, ईख, चावल। दोस्तों आपको हम बता दें आपका आंसर हो जाएगा चावल, डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल है हमारा, ओपरन ओपेरान मॉडल प्रस्तावित किया था वाटसन एवं क्रिक ने, निरेनबर्ग ने, जैकाब एवं मोनाड ने, इनमें से कोई नहीं। ओपेरान मॉडल प्रस्तावित किया था दोस्तों आपको हम बता दें जैकाब एवं मोनाड ने। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल है हमारा, रिट्रो विषाणु निम्नलिखित किस बीमारी का रोग जनक है? रिट्रो विषाणु निम्नलिखित किस बीमारी का रोग जनक है? दोस्तों आपको हम बता दें सिफिलिस, एड्स, फाइलेरिया, ए और बी दोनों। तो रिट्रो विषाणु निम्नलिखित किस बीमारी का रोग जनक है दोस्तों? तो एड्स का आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक किसने लिखी थी? Charles Darwin, Lamarck, Miller, de Vries. दोस्तों आपको हम बता दें कि द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक किसने लिखी थी? तो चार्ल्स डार्विन। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल है हमारा, एलर्जी के कारण निकलने वाला रसायन है हिस्टामिन, सीरोटोनिन, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। एलर्जी के कारण निकलने वाला रसायन है दोस्तों हिस्टामिन। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल है हमारा, ट्रिपल एंटीजन टीका का उपयोग नहीं होता है। ट्रिपल एंटीजन टीका का उपयोग नहीं होता है डिप्थीरिया के लिए, पर्टुसिस के लिए, टाइफाइड के लिए, टेटनस के लिए। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि ट्रिपल एंटीजन टीका का उपयोग नहीं होता है टाइफाइड के लिए। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, विडाल परीक्षण ज्ञात करने के लिए मलेरिया, टाइफाइड, एड्स या कैंसर। दोस्तों हमारा सवाल है विडाल परीक्षण ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं? मलेरिया, टाइफाइड या एड्स या कैंसर। तो दोस्तों आपको हम बता दें टाइफाइड। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है अस्थि मज्जा से, पेट से, थाइमस से, यकृत से। दोस्तों आपको हम बता दें कि टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है यकृत से। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, इडली और डोसा का आटा किस सूक्ष्म जीव के प्रयोग से बनाया जाता है? इडली और डोसा का आटा किस सूक्ष्म जीव के उपयोग से बनाया जाता है? जीवाणु, लैक्टोबैसिलस, विषाणु या यीस्ट। दोस्तों आपको हम बता दें विषाणु से बनता है इडली और डोसा आटा का, तो आपका आंसर हो जाएगा विषाणु सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, टी आई प्लास्टिमिड जो अनुवांशिक इंजीनियरिंग में प्रयुक्त होता है या प्राप्त होता है। तो टी आई प्लास्टिमिड जो आनुवांशिक इंजीनियरिंग में प्रयुक्त होता है, तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है बैसिलस थुरिंजिएंसिस से या इशोरिचिया कोलाई से या एग्रोबैक्टीरियम राइजेनिस से या एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस से। तो टी आई प्लास्टिमिड जो आनुवांशिक इंजीनियरिंग में प्रयुक्त होता है, तो दोस्तों तो इस्चेरिया कोलाई से आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पारिस्थितिक तंत्र शब्द के उपयोग का श्रेय दिया जाता है गार्डनर को, ओडम को या ट्रांसेली को या वार्मिंग को। तो पारिस्थितिक तंत्र शब्द के उपयोग का श्रेय दिया जाता है ट्रांसेली को, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न के ओर। अगला प्रश्न है, द्वितीयक उत्पादकता से संबंधित है उत्पादक, शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी। दोस्तों आप तो ये जानते ही होंगे, शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। द्वितीयक शाकाहारी मतलब मांस जो नहीं खाते हैं, मांसाहारी मांस खाते हैं। द्वितीयक उत्पादकता से संबंधित है दोस्तों शाकाहारी, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधा है? ड्रासेरा, नेपेथिन्स, ए और बी दोनों या हाइड्रिला। निम्न में कौन कीटभक्षी पौधा है? तो दोस्तों आपको हम बता दें ए और बी दोनों, यानी कि ड्रेसेरा या नेपेथिन्स, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है चिड़ियों के लिए, तेंदुआ के लिए, बाघों के लिए या घड़ियाल के लिए। दोस्तों आपको हम बता दें कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है, उद्यान प्रसिद्ध है तेंदुआ के लिए, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ पचासी या उन्नीस सौ छियासी। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ तिहत्तर, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, दुधवा नेशनल पार्क स्थित है हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में या अरुणाचल प्रदेश में? दोस्तों आपको हम बता दें दुधवा नेशनल पार्क स्थित है उत्तर प्रदेश में। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, रेड डाटा पुस्तक में किस प्रकार के जीवों की सूची रहती है? रेड डाटा पुस्तक में किस प्रकार के जीवों की सूची रहती है? दुर्लभ प्रजातियाँ, दुर्लभ एवं संकटग्रस्त प्रजातियाँ, संकटग्रस्त प्रजातियाँ, इनमें से कोई नहीं। रेड डाटा पुस्तक में किस प्रकार के जीवों की सूची रहती है? तो दोस्तों आपको हम बता दें दुर्लभ एवं संकटग्रस्त प्रजातियाँ। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, सुंदरबन का संरक्षित जैव मंडल भारत के किस राज्य के अंतर्गत है? बिहार, उत्तर प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल। सुंदरबन का संरक्षित जैव मंडल भारत के किस राज्य के अंतर्गत है? तो दोस्तों आपको हम बता दें पश्चिम बंगाल। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में कौन सा रासायनिक पदार्थ ओजोन के परत पर असर डालता है? Chlorofluorocarbon, chlorine, hexafluorocarbon, molecular carbon. निम्न में कौन सा रासायनिक पदार्थ ओजोन के परत पर असर डालता है? दोस्तों आपको हम बता दें क्लोरोफ्लोरोकार्बन। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष प्रभाव में आया? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष प्रभाव में आया? उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ तिरानवे। दोस्तों आपको बता दें कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष प्रभाव में आया? तो उन्नीस सौ बानवे। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बढ़ी हुई त्वचा कैंसर एवं उच्च उत्परिवर्तन दर का कारण है अम्ल वर्षा, ओजोन क्षरण, सीओ टू प्रदूषण, सीओ टू सीओ प्रदूषण। तो बढ़ी हुई त्वचा कैंसर एवं उच्च उत्परिवर्तन दर का कारण है दोस्तों ओजोन क्षरण। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? Methane, CO two, chlorofluorocarbon, hydrogen. निम्नलिखित में कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? दोस्तों आपको हम बता दें हाइड्रोजन। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मिनी माता रोग होता है क्रीमियम द्वारा, कैडमियम के द्वारा, मिथाइल मरकरी द्वारा, रेडियो एक्टिव तत्व के द्वारा। तो मिनी माता रोग होता है दोस्तों आपको हम बता दें कि मिथाइल मरकरी द्वारा। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, प्रदूषण जो अम्ल वर्षा करता है, S O two, C O two, C O, hydrocarbon. दोस्तों आपको हम बता दें प्रदूषण जो अम्ल वर्षा करता है वो है आपका एस ओ टू। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, युग्मक समानता किस प्रकार के होते हैं? हैप्लाइड यानी कि एक गुणक, डिप्लाइड यानी द्विगुणक, पॉलीप्लाइड यानी कि बहुगुणा, नलीप्लाइड यानी अगुणक। यानी युग्मक समानता किस प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों आपको हम बता दें हैप्लाइड एक गुणक, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, वैलिसनेरिया के पुष्प हैं वायु परामित, कीट परामित, जल परामित, जंतु परामित। वैलिसनेरिया के पुष्प हैं दोस्तों आपको हम बता दें जल परामित, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, गर्भाशय किससे संबंधित है? नर जनन तंत्र से, मादा स्त्री जनन तंत्र से, पादप पादप जनतंत्र से, इन सभी से। गर्भाशय किससे संबंधित है? दोस्तों आपको बता दें मादा स्त्री जनन तंत्र से, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, जीन विनिमय किस अवस्था में होता है? जाइगोटीन, पैकिटीन, डिप्लोटीन या लिस्टोइन। दोस्तों हमारा सवाल है जीन विलयन जीन विलयन किस अवस्था में होता है? दोस्तों आपको हम बता दें कि आपका आंसर हो जाएगा पैकेटीन, आपका आंसर हो गया बी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी गलत जोड़ी है? जी ट्रिपल सी, टी बराबर ए, ए बराबर यू, टी बराबर यू. इनमें से कौन सी गलत जोड़ी है? दोस्तों आपको हम बता दें टी बराबर यू, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, बी लिम्फोसाइट का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में, थाइमस में, रक्त में, लिम्फ या लसिका में। बी लिम्फोसाइट का निर्माण कहाँ होता है? तो दोस्तों अस्थि मज्जा में, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं जैविक बंदूक के रूप में, आणविक कैंची के रूप में, प्लाज्मिड के रूप में, माइक्रोपिपेट के रूप में। दोस्तों रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जाने जाते हैं, आपको हम बता दें कि आणविक कैंची के रूप में, आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर।
दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगला सेट आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। इंटर बोर्ड 2021 परीक्षा के लिए जीव विज्ञान BOLOGY SET 3 हमारा अगला वीडियो होगा। 100% तैयारी के लिए नंबर वन चैनल है दोस्तों। V.V.I OBJECTIVES QUESTION सभी question N C E R T pattern पर आधारित है। ये सेट 3 जो है आपको अगला वीडियो हमारा होगा। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।